जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग angel one कंपनी के बारे में बात करेंगे। इस कंपनी का इस माह में डिविडेंड आने वाला है, डिविडेंड के ऊपर चर्चा होगी। साथ में इस कंपनी का हम लोग complete analysis करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि क्या हमें अभी इस कंपनी का शेयर बाई करना चाहिए या नहीं बाई करना चाहिए। इस कंपनी को लेकर एक्सपर्ट की क्या राय है, एक एक चीज़ पर विस्तार से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। कंपनी का नाम है angel one लिमिटेड। कुछ दिन पहले तक इस कंपनी का नाम एंजल ब्रोकिंग हुआ करता था, लेकिन रिसेंटली इसने अपना नाम चेंज करके angel one कर लिया है। हालांकि नाम बदलने से क्या फ़र्क पड़ा इसका अभी तक कोई ठोस रीजन पता नहीं चल पाया है, क्योंकि कंपनी काम तो अभी वही करती है। कंपनी क्या काम करती है? ब्रोकरेज का काम करती है। ब्रोकरेज अर्थात डीमेट अकाउंट वगैरह खुलवाना। और आप चूँकि Share Market से जुड़े हैं तो आपको अच्छी तरह पता होगा कंपनी का जो प्लेटफॉर्म है उसकी सहायता से आप किसी भी कंपनी के शेयर को बाई कर सकते हैं या उसको सेल कर सकते हैं। अब समझते हैं कंपनी का मार्केट कैप है दस हज़ार छः सौ अड़तालीस करोड़ रुपए। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी ठीक ठाक है और शेयर प्राइस बारह सौ अट्ठासी रुपया है तथा ये अब तक हाई लगा चुका है सोलह सौ नवासी रुपये का, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अभी तक हाईएस्ट यहाँ तक आया है। अब हम लोग बात करते हैं जो कंपनी डिविडेंड देने वाली है इस माह में उसके बारे में। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मीटिंग होने वाला है सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस को, और इसी दिन कंपनी अपने डिविडेंड कितना रुपया देगी इसके बारे में आप बताएगी। कंपनी कितना रुपया डिविडेंड देने वाली इसका अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुआ है, वो होगा सत्रह जनवरी को। फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बीस इक्कीस जो कि जो ये चल रहा है और मार्च तक दो हज़ार बीस इक्कीस का फाइनेंशियल ईयर चलेगा, तो ये जो डिविडेंड देने वाली है कंपनी इस फाइनेंशियल ईयर का तीसरा डिविडेंड होगा। कंपनी साल में तीन से चार बार डिविडेंड देती है और रिकॉर्ड डेट रखा गया पच्चीस जनवरी को, अर्थात अगर आप पच्चीस जनवरी के पहले तक इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आते हैं तो आपको डिविडेंड मिलेगा। और इसी दिन सत्रह जनवरी को ही कंपनी क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स भी जारी करेगी। मतलब अगर क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स अच्छे रहे तो डिविडेंड में बढ़ोतरी दिख सकती है पिछली बार के मुकाबले। आइए हम जानने का प्रयास करते हैं कि पिछली बार कंपनी ने कब कितना रुपया डिविडेंड दिया था, इसका डिविडेंड हिस्ट्री क्या रहा है। देखिए कंपनी की अगर हम डिविडेंड हिस्ट्री की बात करें तो साल में कंपनी तीन से चार बार डिविडेंड देती ही देती है किसी भी परिस्थिति में, और दो हज़ार इक्कीस में सिर्फ इस कंपनी ने तीन बार डिविडेंड दिया। ये अच्छी बात है कि कंपनी साल में तीन से चार बार डिविडेंड देती है और कंपनी चार से सात रुपये प्रति शेयर डिविडेंड देती है। ठीक है, आपको पता है टीसीएस का मार्केट कैप चौदह लाख करोड़ से अधिक का है और उस कंपनी का भी इस माह में डिविडेंड आने वाला है जिसका रिकॉर्ड डेट है सत्रह जनवरी। उस वह कंपनी टीसीएस कंपनी सिर्फ सात रुपये प्रति शेयर डिविडेंड देने जा रही है जिसका मार्केट कैप चौदह लाख करोड़ से अधिक का है, जबकि angel one का मार्केट कैप देखिए सिर्फ दस हज़ार छः सौ अड़तालीस करोड़ है और यह कंपनी उससे बेहद छोटी है, फिर भी डिविडेंड उसी के बराबर दे रही है। तो कहीं ना कहीं यह company futuristic point of view से और अभी भी हमें फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नजर आती है। अब हम लोग बात करते हैं कंपनी में जो होल्डिंग्स है प्रमोटर्स की पब्लिक वो उसकी क्या स्थिति है। तो देखिए इस कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग है forty three point four seven percent, ठीक है, अराउंड जब देखिए लगभग पैंतालीस परसेंट के आसपास से ठीक ठाक माना जाता है। और पब्लिक के पास forty three point four zero percent इसकी होल्डिंग है। अदर्स की बात करें इसमें F I D I I आते हैं, उनके पास twelve point eight three percent इस कंपनी का हिस्सेदारी है।
अब बात करते हैं कि इस कंपनी के शेयर खरीदने को लेकर एक्सपर्ट की क्या राय है। तो इसमें देखिए हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट इस कंपनी के शेयर बाई करने के लिए बोल रहे हैं। और हमने भी देखा कि कंपनी के आंकड़े ठीक है, फंडामेंटल्स ठीक है, और पिछले अगर दो क्वार्टर्स की बात करें तो कंपनी का इनकम और प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। और कंपनी जो काम करती है उसके फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से तो यह काम किसी भी मौसम में बंद होने वाला नहीं है। दिन प्रतिदिन नए लोग Share Market में आ रहे हैं, डीमेट अकाउंट खुलवा रहे हैं, तो कंपनी का कारोबार दिन दूना रात चौगुना होने वाला है, बढ़ने वाला है। तो अगर आप इस कंपनी के शेयर बाई करना चाहते हैं तो बेशक बाई कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले एक बार अपनी रिसर्च और analysis जरूर कीजिएगा। बाकी कंपनी मस्त है, आप इसको बाई करना चाहें तो कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।